हेलो, नमस्कार सभी को। मैं कृष्ण कुमार एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel first sight education पे स्वागत करता हूं। साथियों, आज की वीडियो में हम हरियाणा सीईटी के एग्जाम सेंटर को लेकर बात करेंगे। साथियों, आज सुबह सुबह हरियाणा के न्यूज़पेपर में खबर आई है कि हरियाणा सीईटी का जो एग्ज़ाम है वो हरियाणा से बाहर नहीं होगा, यानी कि पेपर वही चंडीगढ़ के अंदर भी नहीं होगा, केवल हरियाणा के सत्रह जिलों के अंदर पेपर होगा। जैसा कि खबर आ रही थी कि एनसीआर यानी कि नोएडा के अंदर भी पेपर हो सकता है, यानी कि एनसीआर के क्षेत्र में हो सकता है, तो भाई वो कहीं ना कहीं भाई अब जो पूरा पेपर है भाई वो हरियाणा के सत्रह जिलों के अंदर भाई पेपर होगा। एग्जाम सेंटर लगभग भाई तैयार किए जा चुके हैं। पूरी खबर क्या है, लेकिन उससे पहले साथियों, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और बिना टेस्ट सीरीज के कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं भाई आप एक्यूरेसी के मामले में, स्पीड के मामले में पीछे रह सकते हैं। इसलिए आज ही टेस्ट बुक की भाई टेस्ट सीरीज ज्वाइन कीजिए, जिसके अंदर आपको भाई 600 प्लस एग्जाम की टेस्ट सीरीज मिलती है और आपका जो प्राइस जो चल रहा है अभी वो केवल तीन सौ चालीस रुपये में आपको भाई टेस्ट बुक की टेस्ट सीरीज एक साल के लिए मिल रही है। देखिए भाई, उसके साथ में अगर आप हमारा कोड एफ एस सी यूज करते हैं तो आपको टेन परसेंट का ऑफ मिल जाता है। देखिए भाई, बिल्कुल आपको तीन सौ चालीस रुपये में एक साल के लिए किसी भी एग्जाम की टेस्ट सीरीज आप दे सकते हैं। हरियाणा सीईटी का, एसएससी का, रेलवे का, कोई भी एग्जाम चाहे आपका हो। इसलिए लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहां पर जाकर हमारा code capital F S C use कीजिए, आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा ऑफ उसके अंदर भाई मिल जाएगा। आइए बात कर लेते हैं पूरी खबर क्या है भाई। खबर आई है कि प्रदेश से बाहर नहीं बनेंगे सीईटी के परीक्षा केंद्र, सत्रह जिलों में बनाए गए हैं परीक्षा केंद्र। भाई संयुक्त पात्रता परीक्षा के के ग्यारह लाख चालीस हजार अभ्यर्थियों के लिए राहत की खबर है कि पाँच व छह नवंबर को होने वाली परीक्षा के लिए प्रदेश से बाहर केंद्र नहीं बनेंगे, बल्कि हरियाणा के अंदर ही तमाम सेंटर बनाए जाएंगे। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी और हरियाणा सरकार की सहमति से प्रदेश भर के सत्रह जिलों में यह केंद्र बनाए गए हैं। पांच जिलों में यह परीक्षा नहीं होगी। पहली बार सब डिविजनल स्तर पर भी परीक्षा केंद्र तय किए गए हैं। पहले national testing agency Delhi, Chandigarh समेत एनसीआर के जिलों में परीक्षा आयोजित कराने पर अड़ी थी, लेकिन एजेंसी एक ही दिन में पेपर कराना चाहती थी। लेकिन बाद में हरियाणा के अधिकारियों से हुई बैठक के बाद इसे दो दिनों में निर्धारित किया गया है। अगर कहीं पर पेपर गड़बड़ी या फिर अन्य दिक्कतें आती हैं तो सात नवंबर को भी आपका पेपर कंडक्ट कराया जाएगा।
हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की, की ओर से नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को प्रदेश भर के 22 जिलों को तीन कैटेगरी में बांटकर रिपोर्ट दी थी। ए वर्ग में उनको रखा था जहां पर परीक्षा के दौरान पहले कोई गड़बड़ी नहीं हुई। बी के दौरान वो जिले थे जहां पर गड़बड़ी तो नहीं हुई, लेकिन यहां पर गड़बड़ी की आशंका है भाई। तो ये आपकी पूरी खबर है। हर रोज खबर पे आती है कि युद्ध स्तर पर भाई सीईटी को पेपर कराने की तैयारियां चल रही हैं, फर्जीवाड़ा रोकने की तैयारियां चल रही हैं। उसके लिए भाई आपकी बायोमेट्रिक होगी, आंखों का भाई वो फेस रिकॉग्नाइजेशन होगा, इसके साथ में भाई आपका फेशियल डाटा, आधार कार्ड का डाटा का मिलान किया जाएगा। ये भाई कमीशन का खुद का वो है कि जो वो किस स्तर के ऊपर भाई फर्जीवाड़े को रोकने की कोशिश करता है। तो ये खबर थी भाई, पेपर हरियाणा से बाहर नहीं है, पेपर केवल हरियाणा में होगा और पाँच और छः नवंबर को होगा। साथ में एक ऑफिशियल नोटिस जल्दी से आ जाए तो बहुत अच्छी बात है भाई। ठीक है भाई, आ, चलो भाई वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें भाई। धन्यवाद।